आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है रंध्रों के खुलने एवं बंद होने की क्रियाविधि के परासरण सिद्धांत को समझाइए। तो दोस्तों आइए रंध्र के खुलने व बंद होने, खुलने व बंद होने की क्रियाविधि हम समझते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वहां पे हमें बताना है परासरण सिद्धांत, उसमें भी हमें इसे समझाना है परासरण सिद्धांत के द्वारा। तो दोस्तों परासरण सिद्धांत कैसे कार्य करता है, ठीक है। रंध्र के अंदर क्या पाई जाती है? रक्षक कोशिका या गार्ड सेल। क्या पाई जाती है? रक्षक कोशिका, द्वार कोशिका भी इसे कहते हैं, या गार्ड सेल। तो इस रक्षक कोशिका के अंदर हरित लवक भी पाया जाता है। तो यहाँ पे क्या बनता है? ग्लूकोज। तो जब ग्लूकोज का निर्माण होगा फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, तो ग्लूकोज होता है जल में घुलनशील। ये क्या रहता है? जल में घुलनशील। तो जल में घुलनशील होने के कारण यहाँ पे ये जो है हमारी रक्षक कोशिका के द्रव के अंदर घुल जाएगा और वहां पर इस ग्लूकोज की सांद्रता बढ़ जाएगी, जिस कारण बाहर का जल भी यहाँ पे रक्षक कोशिका के अंदर प्रवेश करने लगेगा अंतः परासरण के कारण। तो ये कोशिका कैसी हो जाएगी? फूल जाएगी यानी स्फीत हो जाएगी, और इस वजह से रंध्र जो है कोशिका के स्फीत होने के कारण रंध्र जो है वो खुल जाएगा यानी ओपन हो जाएगा। अब जब हमारी जो ग्लूकोज है उसका परिवर्तन होता है स्टार्च में। जब ग्लूकोज से स्टार्च बनता है तो स्टार्च जो है जल में कैसा रहता है? अघुलनशील। तो जो हमारा रक्षक कोशिका का द्रव है उसमें ये घुलेगा नहीं, और वहां पे ग्लूकोज के स्थान पर अब क्या आ चुका है? स्टार्च आ चुका है। तो स्टार्च जल में अघुलनशील होता है और वहां पर ग्लूकोज की सांद्रता कम होने के कारण यहाँ पे क्या होगा? बहिःपरासरण। पहले क्या हो रहा था? अंतःपरासरण। तो बहिःपरासरण होने के कारण जो जल है वो कोशिका जो गार्ड सेल है उससे बाहर जाने लगेगा, जिसकी वजह से वो कोशिका हो जाएगी सिकुड़ जाएगी यानी श्लथ हो जाएगी, और श्लथ होने के कारण रंध्र हो जाते हैं बंद। तो ये अंतःपरासरण और बहिःपरासरण के कारण रंध्र का खुलना। अंतःपरासरण जब होगा कोशिका में तो रंध्र खुल जाएगा और बहिःपरासरण जब होगा तो रंध्र बंद हो जाएगा। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।